सेहरी खाना नभी की सुलत है अल्ला के रसुल इर्शाद फरमाया सेहरी खाया करो ये बरकतों वाला खाना है कौन खाना है बरकत वाला खाना है सेहरी में मेरी मा बेनों सुनो सेहरी खाया करो सेहरी में बरकत है बरकतों वाला खाना बरकतों वाला खाना सेहरी का खाना है आज़ा देखिए, सहरी खाओ, कितना खाओ, सहरी खाओ, तो कितना खाओ, तो इसमें बताया है कि या, बाज-बाज लोग सहरी इतना खा लेते हैं, कि दीन में बोलता, तो लोग बोलता, की भेल मिया, क्या अन्ड़कार होई, बदहजमी है गई यह मुख, एक आदमी को काया करो, काया ड़कार रहा है, बोला हजर्त, हम मुख्ससर सेरी कھाते है, का खाया ड़कार रहा है? बोला कि हज़ग्ञत च्छे फराथा एक किलो दूट काया, बस यही मुख्सर, लोग सेरी मुख्सर खाओ, ठाके रोजा खराब نہ हो, रोजा खराब ना हो, एक बाद आदमी भूका नहीं मरता है, खा कर मरता है. बात सही की गलत बोलिये. एमाम मुस्लिम रहमतुल्लाले बहुत बड़े मुहद्धीस हैं. जानते हैं? आप कैसे इंतकाल किये? एमाम मुस्लिम रहमतुलाले हदीश का मुताला कर रहे थे अब उसमा इतना डूबे कि भूग लगी भी थी तो खुजूर की बोरी रखी भी थी उटाए खाए उटाए खाए उटाए खाए धियाने ने राप पूरी बोरी खाली हो गए पेट फुल गया इंतकाल कर गए भाई ये पेट ना है मशीन फैक्टरी थोड़े है कि जो पाओ डाल दो पकड़ करके तो इन्शालला नभी के सुन्नत के मताबिक सहरी खाएंगे हाद उटा निशालला लहांदला शेहरी खाएंगे अच्छा और एक पाए रुज़ेदार और बता दू एक रोज़ेदार वो भी है पहला रोजा रखता है पहला ठो रोजा रखेगा अब बीज में अठाइस रोजा छोड़ देगा अल्लास्ट वाला 30 रोजा रखेगा एक नौजवान को मैंने पकड़ा हमने कहा कि कावे पहला रोजा रखा 28 छोर दिया 38 रखा है का है दो ही रोजा रखेगा का बोला हजरत आप समझे नहीं हम रोजा को घेर दिये का रोजा भागा जा रहा था अरे रोजा भागा जा रहा था बोला नहीं नहीं रोजा मैं घेरे दिनू रोजा भागवानी पहले पहला रोजा रखे तिस्वा रोजा रखे ए नौजवानों रोजा रखो अल्ला इसका इनाम तुम्हें अपने हाथों से देगा अल्लै इसका इनाम तुम्हें अपने हाथों से देगा एक बाद याद रखो नमाद पढ़ोगे नमाद पढ़ोगे कुरान पढ़ोगे हज करोगे जकात दौगे सदगा दौगे कोई भी नेक अमल करोगे अल्लै फरिश्टों से इनाम दिलाएगा लेकिन सुनो जब रोजा बंदा रखेगा मेरा अल्ला कहता है मेरा बंदा रोजे का बदला मैं अपने हाथों से दू रोजे का बदला मैं अपने और रोजे का बदला होगा जन्नत फिर्दोस कितने लोग रोजा रखेंगे वाँ रोज़ेदार वो है जो रोजा नहीं रखेगा इफ्तारी भी नहीं छordेगा अचा रोजा नहीं रख़ेगा इफ्तारी में सबसे पहले भाई बढ़ेगा अब बीबी को बोलेगा अभी तक कच्री नहीं बनिया, जल्डी नहीं हो मुख भूग लगे गई एक नौजवान को मैंने पूछा कि अबे तू तू रोज़ा नहीं रखता रही इवतारी कहे करता बोला का हम हिंदू हो गए हम इवतारी भी ना करें बहुत ने तू पक्ता मुसल्मान हो एई है अज़ा इवतारी भी करेगा ऐसा करेगा अल्ला रामता फर्माए बाप बाप ये कच्री है ये फालूदा है ये मिठाई है ये वल्वा है ये पूरी है ये सबजी है ये ये चूरा है ये मुरी है ये घूनी है दुनिया भर का ऐसा लग रहा है कि फेक्टरी भरो अब बैस सबर से खाओ भाई अफ्तारी क्या थी अफ्तारी क्या थी अफ्तारी क्या थी एक खुजूर एक खुजूर एक खुजूर एक खुजूर इफ्तारी थी नमाज के लिए ख़ड़े हो जाते थे यहां तो अब पताई चला इफ्तारी के चक्कर मैं जमाद छुट गई बोले ओ नमाज पर लूंबा पहले अफ्तारी खावा दे नित खतम है जावे अच्छा एक आदमी देख्चा जाएंगे जन्नत में निशाल्दा अरे बोलो ने जन्नत में जाएंगे कितने लोग जाएंगे बुड़वा लोग जन्नत में जाएगा बुड़वा बुड़या जन्नत अद निशावे बुड़वा जन्नत अद जावे को जावे अल्ला पहले जवान बनाएगा जवान बनाकर अल्ला जन्नत के अंदर में दाखिल फरमाएगा इसलिए के जन्नत में बुड़ापा नहीं है जन्नत में बीमारी नहीं है जन्नत में ये धूक नहीं है जन्नत में पेशाव नहीं है जन्नत में पखाना नहीं लगेगा और कुरबान जाओ अब वहाँ खाना हजम कैसे होगा आदमी खाएगा खाना हजम कैसे होगा भाई यहां भूब लगती है खाना खाते हैं फैक्टरी भरा तो फैक्टरी खाली भी करते हैं खाली करते हैं भाई वहां यह जमेला नहीं होगा वहां खाली उली के जमेला नहीं एकदम नहीं एकदम एकदम पन तो हजम कैसे होगा तो बताया उलमा फरमाते हैं कि वहां पर य ऐसा खुश्मूदार पसीना होगा कि बास अलहम्दलिल्ला एकदम खाना तूरं जो खाय हजम हो जा अचा वहां खाने का सिस्टम वहां का अलग है जन्नत का खाने का सिस्टम अलग है यहां खाने का सिस्टम क्या है खसीर गोस खानूतन जी चाहा के मी खसीर गोस खानूतन तो कसाब से बोले मोग की किलो गोस दे कसाब गोस काटा फिर मोटरसा के लिश्टाच कि घर आए घर आने के बाद फुत्की की मां को दिये three goals बना फुत्की नाम है गी नहीं बोलो कि फुत्की यह तो फुत्की कुछ भी नहीं है एक नाम है फुर कुन फुर्गुन अजय एक नाम देख है एक लड़की के बच्ची का नाम था बेचनी हमने का कि या ला ये बच्ची को चेहने नहीं हम देखते कभी यहां रखती कभी हो रखती कभी पेचनी का है नाम रखती इसला ये पूरी सिंदगी बेचें डेगे नाम का जात पर असर होता है ना नाम का अल्ला के रसूल आरिशाद फर्माया बच्चे का ये हक है माबाप के उपर मैए कि जब बच्चा पएदा हो जब बच्चा पएदा हो तो सबसे पहले उसके दाही ने कान मा अजान दो बाइं कान में तक्बीर पुकारो ये बच्चे का हक है माँ बाप के उपर मैं फिर बच्चे का लगे हाथ अच्छा नाम रखो कौन अच्छा नाम? अच्छा नाम कौन सा नाम? बबलू गलो एक तेरे चोदो साल का लड़का मेरा पैर दबारा देख जलसे में गया था बड़ा खुश हो गया तो मैंने का है विटा तुर नाम की रहे है हमने का कि पहला आदमी तुम होगा जो नाम बताने में ला जा रहा है नाम बोलने रहे की नाम जो रहे भूले मोर नाम छ फट कउन लिछ को कोंई deste क्यां जो बोले मोर दादोर रख जो तो तुम दादोर नाम की चुल ले भोले लट कॉन लट ऐस spons फटकते रहो फटकते रहे कोई नाम है कलकते में एक निकाप पढ़ाने गए लर्का का नाम लिख लिए अब लर्की का नाम लिखना था तो हमने का भाई लर्की का नाम बोलो तो एक लर्का बोला लिखिये हम बोलो बोलो चुब हो गया उसके बगल में एक नौजवान था उसको बोला भाया, ती ही बोले दे, उंगो खुलाज जबाओ, तो दूसरा नाजवान बोला कि हजरत लिखिये, हम बोले बोलो, उबी चुप हो गया, वो तिसरे को बोला, तुम भी बोलो, हमको भी शरम आ रहे हैं, तो तिसरा बोला कि हजरत लिखिये, हम बोले अल्ला का बन गोड़ी बेगम उभड़ सोचो कोई नाम है ये लिए मेरी माफेनों अपने बच्चों के अच्छे नाम रखो अच्छा नाम कौन साभावा जिसको मेरा अच्छा Πेसर मेरे और वो अच्छा नाम है, हमारे कहने से अच्छा नहीं हो गाई, अच्छे नाम रखो, ये बच्चे का हक है आपके उपर में, नहीं तो अगर बच्चे का हक अदा नहीं किये, तो कल खयामत के दिन ये बच्चा गरेबान पकरेगा अल्ला की बारगामा, किसी के हको अगर किसी ने दुनिया में मारा है वो अल्ला का मुझरिम है इसलिए मेरे नौजवानों जब घर के अंदर में बच्चा पैदा होना बेटा हो चाहे बेटी हो कुछ लोग तो बेटी को नहीं सुसमाझ जाते है बच बीबी को बच्चा होने वाला है एक नौजवान ने देखा के बीबी को टिलेवरी है तो हॉस्पिटल जा रहा था बोला हजरत बाद दौा कर दिये दौा कर दिये हजरत कसके दौा कर दिये बस मुन्ना हो जाए आमने का अल्ला का बंदा मुन्ना हो जाए मुन्ना हो जाए अलाद तो अलाद है बोला नहीं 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 मुन्ना हो जाए जो दौा कर देंगे अगया होस्पीटल गया तो वहाँ लड़की पैदा हुई अब इसको फोन कर रहे तो उठाईने रहा फोन कर रहे उठाने रहा भई खबर खेरियत लेने के लिए फोन कर रहे तो कि क्या हुआ नहीं हुआ कम असकम 20-25 फोन किये उसके बाद फोन उठाया मैंने का अला के बंदा क्या हुआ भर तो बूला वो भई हम ने का हुआ रहे बूला वो ही जो नहीं होना चाहीएतब ही हुई वो बिटी हुई हमने का भे बुद्वा अरे खुल के बोल ना मेरे घर में अल्ला ने बरकत को पयदा किया है मेरे घर में अल्ला ने बरकत को पैदा किया है एक बाद याद रखो बेटा सिर्फ नेमत है बेटा सिर्फ अरे बोलो भाई बेटा सिर्फ नेमत है बेटा सिर्फ अल्ला की तरफ से नेमत है और बेटी जानते हो बेटी नेमत भी है बेटी बरकत भी है बेटी रहमत भी बेटी बरकत भी है बरकत बेटी रहमत भी है बेटी रहमत भी है और सुनो बेटे की शादी में जन्नत की बशारत नहीं है बेटी की शादी करा दो अल्ला तुम्हें जन्नत के अंदर में दाखिल कर देखा हुआ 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 माबाप ने अच्छा सुलू किया उस बच्ची को अच्छी तर्बियत दिया अच्छे अखलाक सिखाया फिर वो बच्ची बड़ी हो गई कोई दीनदार लर्का देखकर उसका निकाह कर दे तो अल्ला के रसूल ले रिशाद फर्माया है कि जन्नत में मेरे और उस बेटी के ब का मैं नहीं है कुर्वान जाओ मौजज़ सामेने कराम तो निशालला बेटीयों से महबत करेंगे निशालला कितने लोग ते या रहाद उठाए निशालला बेटी पैदा हो जाए तो मिठाई बाटना है खुशी में मिठाई बाटना है लोगों को खाना खिलाना है कि मेरे घर में अल्ला ने बरकत भी भेजा है, रहमत भी भेजा है, नेमत भी भेजा है, हां रही बात ये है, कि कुछ लोग लेकिन बेटे की पैदाईश में ज्यादा, समझी रहे हैं, ज्यादा खुश हो जाते हैं, لیکن میرے بھائیوں ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بیٹوں سے محبت مت کیجئے بیٹوں سے بھی محبت کیجئے لیکن بیٹے کے سامنے میں بیٹی کو ترجیح نہ دینا نظرانداز کر دینا یہ نبی کے سنت کے خلاف ہے اللہ کے محبوب ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں بیٹیوں سے محبت کرو میں بھی بیٹی کا باپ ہوں میں بھی بیٹی کا باپ ہوں اللہ کے رسول کو چار بیٹی کتنی بیٹی تھی بولو सबसे बड़ी बेटी सियदा जेनब आ रदियल्लाव ताला नहा मक्के में जब पैदा हुई ना मक्के में जब पैदा हुई उस वक्त पैदा हुई जब लोग बेटियों को जिन्दा दफन करते थे अल्ला के हबीब के घर में पहले बेटी जो पैदा हुई अम्मा हदुरत खदीजद कुबरा रदिय ल्लाह टाला अन्हा के शीकम से अल्ला के रसुल बाहर थे धर के अंदर तश्यव लाए तो ओरतों ने कहा कि बेटी भी बेटी भी जानते हो ऐ नौजवानों जानते हो अल्ला के रसुल मुश्कुराते हैं इरिशाद फरमाते हैं खदी जा कहा है मेरी बेटी मेरे गोद में तो दे दो मेरे गोद में तो दे दो और खुर्वान जाओ अल्लाव ऐकबर कभीरा ओरतों ने حضرت सेयदा जैनब को अल्ला के महbूब के गोद में दिया तो अल्ला के रसूल जनाब मुहम्मद रसूल अल्ला ने अपनी लखते जिगर बेटी स्यदा जैनब रदी अल्ला अनहा को सीने से लगाया पेशानी को चुम चुम बेटियों से महबद करो इस नियत से करो कि मेरे नबी की सुनत है जानते हैं हजरते फात्मत जहरा रदी अल्ला के रसूल की सबसे चहीती बेटी सबसे चोटी बेटी थी चार बेटी हैं सेदा जैनब कितनी हुई भो भाई सेदा रुकया कितनी हुई सेदा उम्म कुलसूम सेदा फात्मा सबसे चोटी बेटी है जानत ते फात्मा जब अल्ला के रसूल के घर पे जाते पास-पास ही घर था ज्यादा दूरी पे घर ने थी मदीने में पास-पास मां घर क्या था घर क्या था वो मिट्टी की दिवारे थी ऊपर खुजूर के टेनी के छत्ते है है